सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Director of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 60 डिस्कस कर रहे हैं। बच्चों, जो केजी से सेकंड तक के बच्चों की worksheet है, 12 सितंबर 2020 की worksheet है। स्टूडेंट्स नेम लिख लेना, क्लास एंड सेक्शन लिख लेना, टीचर का नेम लिख लेना। अपनी worksheet का थीम है फ्लाई विद मी, ओके, मेरे साथ उड़िए या मेरे साथ उड़ो। Which of these can fly in the air, इनमें से कौन से चीज़ें, ओके, इनमें से कौन सी चीज़ें या कौन से वाहन आसमान में उड़ सकते हैं। Write the correct number in the box. जो सही नंबर हैं, इन पर नंबर डले हुए हैं, उनमें से सही नंबर को हमें बॉक्स में लिखना है। तो बच्चों, ये हमें पांच चीज़ें दी हुई हैं, ये हमें दिया हुआ है, ठीक है, पैराशूट, ये हमें सेकंड नंबर पर स्कूल बस, थर्ड पर ये हमें दिया हुआ है एरोप्लेन, फोर्थ पर हेलीकॉप्टर, फाइव पर कार, सिक्स पर बोट। तो इनमें से कौन कौन सी चीज़ें उड़ सकती हैं बच्चों, उन्हें मैं सर्कल कर देती हूँ। देखिए कौन सी चीज़ें उड़ सकती हैं। एक नंबर वन पर जो चीज़ है वो उड़ सकती है, नंबर थ्री पर जो है वो उड़ सकती है, नंबर फोर पर जो है वो भी उड़ सकती है। ओके स्टूडेंट, तो हम इसे यहाँ पर लिख दिया हमने one three and four. Next देखिए, सर्च द नेम, नाम खोजिए। ओके, नाम खोजना इसमें। It flies in the air, ये हवा में उड़ता है। Its name is hidden in the puzzle, इसका नेम पजल में छुपा हुआ है। Can you help me find its name, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं इसका नाम पता लगाने के लिए। किसके नाम की बात हो रही है बच्चों, इसके नाम की बात हो रही है। एरोप्लेन की पिक दी हुई है ना हमें। अच्छा, अब नीचे देख लेते हैं। अब देखिए हमें ये हिंट भी दिए हुए हैं। एप्पल किससे स्टार्ट होता है, ए से, तो हमने ए लिख दिया। एग किससे स्टार्ट होते हैं, एक्स ई से। फिर ये क्या है, रेट, रेट आर से स्टार्ट होता है। अनियन ओ से स्टार्ट होती है, ठीक है। पाइनएप्पल पी से स्टार्ट होता है। हमें क्या करना है, इनके संकेत देख के चित्रों के पहले लेटर लिखने हैं पहचान कर, तो हम वही कर रहे हैं। लीफ किससे स्टार्ट होती है, एल से। आंट किससे स्टार्ट होती है, ए से। नोज एन से, एलिफेंट ई से। तो हमने इसका पजल में नाम ढूंढ लिया, ये क्या आ गया, एरोप्लेन। ओके, एरोप्लेन की हमें पिक्चर भी दिखाई हुई थी यहाँ पर, ओके, उससे भी हमें पता चल गया। तो ये हो गया बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है बच्चों, if you are given an opportunity to fly, अगर आपको हवाई यात्रा करने का कोई अवसर मिलता है, कोई मौका मिलता है, where would you like to go and with whom, तो आप कहाँ जाना पसंद करेंगे और किसके साथ? शेयर विद your parents, अपने माता पिता के साथ आपको ये शेयर करना है। तो अगर मुझे हवाई यात्रा का मौका मिले तो बच्चों मैं तो स्विट्ज़रलैंड जाना चाहूँगी, मैंने स्विट्ज़रलैंड लिख दिया। ओके, फिर किसके साथ जाना चाहूँगी तो वो मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, वो भी मैं लिख देती हूँ किसके साथ, विद my parents. Okay, तो मैंने यहाँ लिख दिया विद my parents, आप भी ये लिख लेना। ओके, तो ये आप लिख सकते हैं, आपकी worksheet सॉल्व हो गई। और आप जो लिखना चाहें आप अपना आंसर भी लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू your choice. आपकी worksheet सॉल्व हो गई है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.